पर देविंद्र शर्मा जी अजय भाई मेरे बड़े भाई सरीके श्री ओपी श्रिवास्तव जी श्रिमति रेनू श्रिवास्तव जी अन्य सभी संभालनिय अतितिगन स्वामी जी का जैसा निर्देश है मैं आपसे पंद्रे मिनट में कुछ बातें कहना चाहता हूँ कुछ बिंदू आपके बीच पे रखना चाहता हूँ स्वादेशी से स्वावलंबी भारत ये बात हमें आज़ादी के साठ साल के बाद कहने की क्या जरूरत है क्योंकि ये बात तो लोकमान नितिलक आज़ादी के पहले कहा करते थे लोकमान नितिलक सन 1905 में यही बात पर जगे जगे वर्कशोप, सेमिनार, सिम्पोजियम्स किया करते थे स्वावलंबी भारत 1905 से 1911 तक सेक्ड़ों बार उन्होंने इस विशे पर परिजर्चा आयोजित की है इसी तरह से 1905 से 1911 के बीच में लाला लाजपतराय स्वावलंबी भारत की बात किया करते थे इसी तरह से कलकत्ता के और पूरे बंगाल और भारत के एक बहुत बड़े करांतवीर अर्विंदो घोष स्वावलंबी भारत की बात किया करते थे हमारे देश के आज़ादी के एक बहुत बड़े नायक महात्मा गांदी आज़ादी के पूरे समय में माने आज़ादी के अंदुलन के पूरे समय में स्वधेशी से स्वावलंबी भारत की बात किया करते थे तो स्वधेशी से स्वावलंबी भारत की बात करने वाले आज़ादी के पहले के नेता थे अब आज़ादी के साथ साल के बाद हमको स्वदेशी से स्वावलंबी भारत की बात क्यों करनी पड़ रही है क्या हमारी मजबूरी है क्या हमारी तकलीफ है हमारा दुख क्या है हमारा दर्द क्या है हमारी पीडा क्या है क्यों हमें यही बात कहनी पढ़ रही है जो कभी गांदी जी को कहनी पढ़ी लाला लाच्बतराय को कहनी पढ़ी विपिन चंदरपाल को कहनी पढ़ी लोकमान निटिलक को कहनी पढ़ी वही बात आज क्यों कहनी पढ़ रही है अब तो आजादी आ गई है अब तो अंग्रेज चले गए है अब तो इस्ट इंडिया कमपनी भी नहीं है इस देश में तब तो हम अंग्रेजों के गुलाम थे इस्ट इंडिया कमपनी के गुलाम थे इसलिए हम स्वदेशी की बात करते थे अब आज़ादी के साथ साल के बाद फिर स्वदेशी की बात क करनी पड़ रही है ये एक गंभीर प्रश्ण है और वो प्रश्ण में आपके सामने खोलना चाहता हूँ बात ऐसी है कि हमारे देश में 15 अगस्त 1947 को सत्ता हस्तांतरित तो हो गई आजादी नहीं आई स्वतंतरता नहीं आई इस देश में 15 अगस्त 1947 को गोरे अंग्रेजों से काले अंग्रेजों को सत्ता का हस्तांतरन हो गया स्वतंत्रता नहीं आई आजादी नहीं आई क्योंकि स्वतंत्रता का मतलब है अपने तंत्र में जीना आजादी का मतलब है अपनी व्यवस्थाओं में जीना स्वदेश माने अपने देश की व्यवस्थाओं में जीना अपने तंतर की विवस्थाओं में जीना तब हम सोतंतरता की बात कर सकते हैं लेकिन आजादी के साठ साल के बाद तो एक भी तंतर ऐसा बनाने इस देश में जो अपना हो जिस संसत से कानून पारित होते हैं वो संसत अंग्रेजों की बनाई हुई है वो अपनी कहा है ये गोल गुंबच जो शून ने जैसा है ये तो अंग्रेजों का बनाया हुआ धाचा है 1927 में जिसको मात्मा गांदी ने बहुत कड़े शब्दों में कहा था गिबम लगा के उड़ा दो इसको गांदी जी के शब्द हैं ये संसत को उड़ा दो राश्ट्रपती भवन को उड़ा दो क्योंकि वो वह सराय का घर हुआ करता था गुलामी का प्रतीक है तो गांदी जी से किसी ने कहा कि बापू आप तो अहिंसा वाले आदमी है और आप कह रहें इसको उड़ा दो तो उनका गुलामी के प्रतीकों को समआल कर नहीं रखा जाता कोई देश दुनिया में ऐसा नहीं है जो अपनी गुलामी के दौर के प्रतीकों को साज कर समार कर धो कर और पोंच कर रखता हमने रखा हुआ है हमारा तंतर जो संसद हमने बनाई है दुरुभागे से जिसको हम संसदिय लोकतंत्र कहते हैं ये तो अंग्रेजों का सिस्टम है पूरा को पूरा जिसको इंग्लेंड में वेस्ट मिनिस्टर सिस्टम कहा जाता है उसको हमने दुरुभागे से पारलेमेंटरी democratic system कहना शुरू कर दिया जो कहीं से भी parliamentary नहीं है और कहीं भी democratic में आजादी आई नहीं है स्वतंत्रता मिली नहीं है बस इतनी ही स्वतंत्रता और आजादी है जो मैं आपसे कह रहा था कि पहले गोरे अंग्रेजों का साशन चलता था अब काले अंग्रेजों का साशन चलता है व्यवस्थाएं सब की सब वही है कानून सब के सब वही है नीतियां सब की सब वही है सब कुछ अंग्रेजों के जमाने का आज भी चल रहा है इस देश में इसलिए हम को आज भारत स्वाविमान की तरफ से स्वदेशी की बात फिर करनी पड़ रही है क्योंकि सब कुछ अधूरा है 15 अगस्त 1947 के बाद मैं आपको बहुत दुख के साथ एक बताना चाहता हूँ अंग्रेजों ने भारत को गुलाम बनाया और भारत जैसे 50 देशों को गुलाम बनाया उन में से कुछ देश हैं जैसे कनाडा है, औस्ट्रेलिया है, न्यूजिलेंड है ये एक गुरूप के देश है भारत है, पाकिस्तान है, बंगला देश है ये दूसरे गुरूप के देश है मारिशष है, श्रीलंका ये तीसरे गुरूप के देश है ये grouping किस तरह की है अंग्रेजों ने तीन तरह के देश गुलाम बना के रखे थे एक देश को अंग्रेज कहा करते थे Self-Governing Colonies Self-Governing Colonies में ये था Canada, Australia, New Zealand ये अंग्रेजों का गुलाम था लेकिन इनकी category थी Self-Governing Colonies माने वो देश कुछ-कुछ अपने हिद के कानून खुद भी बना सकते थे लेकिन ज़्यादा कानून अंग्रेज बनाते थे दूसरे ग्रूप में श्री लंका, मौरिशोस जैसे देश थे जिनको Crown Colonies कहा जाता था उस जमाने में Crown Colonies में श्री लंका था मौरिशोस था, ये सूरी नाम वगएरा ये देश थे और तीसरा था Depending Colonies उनमें भारत, पाकिस्तान वगएरा वगएरा थे Depending Colonies सबसे खराब गुलामी का धाचा था सबसे खराब गुलामी का उसमें क्या होता था कि आपको अपने हातों अपने देश के लिए, अपनी व्यवस्ताओं के लिए कुछ भी करने का अधिकार ही नहीं है सब कुछ अंग्रेजों के पास है आप तो उनके पूरे डिपेंडेंट है तो वो हम डिपेंडेंट अंग्रेजों के हो गए क्योंकि हमारे यह गुलामी आ गई और वो हमारी कुछ छोटी मोटी गलतियों से आ गई इस्ट इंडिया कंपनी यहां व्यापार करने के लिए गुस गई एक राजा था जहांगीर उसने आगा न देखा न पीछा लाइसेंस दे दिया व्यापार करने का जैसे आज़कल हमारे नेता विदेशी कंपनियों को व्यापार करने के लाइसेंस दे देते हैं थोड़े से पूझी के लालच में कि विदेशी पूझी आएगी थोड़ी विदेशी पूझी आएगी इन मुर्ख नेताओं को ये नहीं मालूम है कि बाहर के बोतल के दिये हुए खून से कोई मरीज जिन्दा नहीं बचता अगर किसी व्यक्ति का खून बनना बंद हो जाए अगर किसी देश में पूझी का उत्पादन होना बंद हो जाए तो बाहर की पूझी लाकर किसी देश का विकास नहीं हो सकता जैसे किसी मरीज के शरीर में खून बनना बंद हो जाए तो बोतल का खून चड़ाकर कितने दिन जिन्दा रखेंगे आप उस मरीज को आखिर उसको आज नहीं तो कल अपना खून बनाना ही पड़ेगा तब ही वो जिन्दा रहेगा वैसे ही पूझी की जरूरत है तो पूझी उत्पादन का तरीका बढ़ाना पड़ेगा बनाना पड़ेगा न कि ये कि हम भीक मांगके हमेशा पूझी लाएंगे तो विदेशी पूझी पर आधारित ये देश बनाने के चक्कर में सारे दरवाजे खोल दिये आजादी मिलने के पचास साल भी पूरे नहीं हुए सारे दरवाजे फिर खुल गए फिर से विदेशी कमपनियों का स्वागत है गलोबलाइजेशन है, लिब्रलाइजेशन है, प्राइवटाइजेशन है हजारों हजारों कमपनियों को बुलाया जा रहा है हर एक छेत्र में उनको व्यापार करने का लाइसेंस दिया जा रहा है जिन जिन छेत्रों में हम व्यापार करते थे अच्छा वहाँ भी उनको बुलाया जा रहा है पानी बेचने के लिए विदेशी कमपनिया आ गई, आलू का चिप्स बेचने के लिए आ गई, टमाटर की चटनी बेचने के लिए आ गई, आम का अचार बेचने के लिए विदेशी कमपनिया आ गई, डबल रोटी पाव रोटी बेचने के लिए, अंडर वियर बनियान बेच बेचने के लिए विदेशी कमपनिया, क्रीम पाउडर लिपिस्टिक बेचने के लिए विदेशी कमपनिया, साधरन सी छोटी छोटी चीजों से लेकर सार बड़ी चीज तक सब कुछ विदेशी बेचेंगे इस देश में, ऐसा माहल बनाया जा रहा है, और उसी में GM फूड व हमको पूजी निवेश की जो जरूरत है, उसमें पूर्ती होती रहे, थोड़ा टेक्स मिलता रहे, और नेताओं को वाइंडिंग अप चार्जिस मिलते रहे, रिश्वत मिलती रहे, घूस मिलती रहे, हर विदेशी कमपनी के लिए दरवाजा खुला है, ऐसा लगता है कि भ उन्जीस सो बयालीस में महत्मा गांदी का नारा था इस देश में, करांतिकारियों का नारा था, कुट इंडिया, छोड़ो भारत, अब हमारे देश के प्रधान मंत्रियों का नारा है, निट इंडिया, वापस आओ, K.N.I.T. फिर जुड़ जाओ हमारे देश से तो इतनी बेशर्म हमारे देश में नेतागिरी आई है क्योंकि मैंने पहले ही कहा कि ये गोरे अंग्रेजों की जगे काले अंग्रेजों ने ले ली है दिल दिमाग उनका वैसे ही चलता है जैसे अंग्रेजों का चलता था आज हमारा देश दुरभागिसे पूरा का पूरा खत्रे में है क्योंकि ऐसे नेता देश में कुरसी पर काबिज है जो हर छेत्र में विदेशी कमपनियों को बुला रहे है उन्होंने इतिहास से सबक नहीं सीखा है कि एक गलती जहांगीर ने की थी जिसकी सजा पूरे देश ने दो सो साल भुगती थी अब लग रहा है कि जहांगीर ही जहांगीर पैदा हो गए है मुझे तो कई बार ये व्यंग में कहने को मन करता है जहांगीर मरा नहीं है उसी की आत्मा हमारे देश के नेताओं में प्रवेश कर गई है जो देखो विदेशी कमपनी को लाने के लिए विदेश जा रहा है लाल कालीन बिचा कर उनका स्वागत कर रहा है हमारा देश ऐसा हो गया अब विदेशी कमपनियां घुज गई हजारों हजारों की संख्या में गुज गई इन कमपणियों ने जिन्दगी के हर छेतर पर कबजा कर लिया सबेरे आप सोकर उठें तो आपका टूथपेस बातरूम में जाएं तो शेविंग किट्स फिर नहाएं तो उसके बाद साबून फिर कपड़ा धोएं तो उसके जूते पहने चपल पहने क्रीम पाउडर लिपिस्टिक इस्तेमाल करें सब कुछ विदेशी सबेरे सशाम तर रात को सोने जाएं तो मच्छर भगाने वाली अगरवत्ती भी विदेशी और जिस मच्छर धानी में सोएं वो मच्छर धानी विदेशी जिस बिस्दर पे सोए उसका गद्दा विदेशी, गद्दे के ऊपर चादर विदेशी, सब कुछ विदेशी हो गया पचास साल पहले तक इस देश में स्वदेशी, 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 स्वदेशी मंत्र हुआ करता था आज इस देश के नेताओं ने विदेशी विदेशी सब बना दिया तो आज़ादी के 60-62 साल में हर छेतर में विदेशी करन जब हो रहा हो तब स्वदेशी की बात करनी ही पड़ेगी और आज़ादी के 60-62 सालों में जब हर छेतर में परावलंबन बढ़ रहा हो तो अब हमें फिर स्वावलंबन की बात करनी ही पड़ेगी इसलिए स्वावलंबन की बात आज हमें करनी पड़ रही मैं आपको एक बहुत खराब बात कहना चाहता हूँ लेकिन वो आपको जानना जरूरी है एक सच के रूप में हमारे देश में आज़ादी जब आने के लिए आंदोलन चल रहा था संगर्श चल रहा था तो नेताओं के दो वर्ग थे एक वर्ग था नेताओं का जो ये कहता था संपून आज़ादी चाहिए और अपनी शर्टों पर चाहिए क्योंकि कोई भी देश दूसरे देश को गुलाम बनाए ये उसके सम्मेदानी का धिकार का हनन है किसी भी देश को गुलाम बनाना किसी भी सब्विता में किसी भी संस्कृती में किसी भी समय में परमिसिबल नहीं है उसकी अनुमती नहीं है तो एक वर्ग था देश में नेताओं का जिन में लालल आच्पत्राय, विपिन चंदरपाल, लोकमानिबाल गंगादर तिलक अरविंदो घोष, भगत सिंग, उदम सिंग, चंदरशेकर आजाद, सुभाष चंदरबोस, आशवाकॉल्ला, रामपरसाद, बिस्मिल ये सब करांतिकारियों की एक लंबी सूची है जो ये मानते थे कि आजादी चाहिए, स्वतंतरता चाहिए और हमारी शर्तों पर चाहिए, अंग्रेजों की शर्तों पर ने लेकिन इसी देश में एक दूसरा वर्ग था नेताओं का जो ये कहता था कि ना आजादी चाहिए, ना स्वतंतरता चाहिए हमको तो अंग्रेजों की साट गांट करके सरकार चाहिए ना आजादी चाहिए ना स्वतंत्रता चाहिए अंग्रेजों के साथ कुछ दोस्ती हो जाए एक खराब शब्द है कॉलिशन बन जाए अंग्रेजों के साथ गवर्मेंट हो जाए हमारी एक नेताओं का वर्ग ऐसा भी था जिसके नेता थे पंडित मोतिलाल नहरू जिसके नेता थे फिरोशाह मेता जिसके नेता थे सुरिननाग बिनर जी जिसके नेता थे सुरिननासें ये नेताओं का एक वर्ग था जो ये कहता था अंग्रेजों से गट जोड करके किसी तरह भारत में एक ऐसी सरकार बने जिसमें पंडित मौतिलाल नहरू और उनके सहयोगी मंत्री हो जाए और अंग्रेजों का प्रधान मंत्री रहे ये उसके नीचे मंत्री रहे बस देश में चलता रहे आज़ादी की कायम क्या मत्लब स्वतनत्रता का क्या मत्लब तो एक वर्ग था ऐसे नेताओं का जो अंग्रेजों से गट जोड करके सरकार बनाना चाहता था और एक वर्ग था ऐसे नेताओं का जो संपूर आज़ादी और स्वतनत्रता लाना चाहता था दुरुभा की क्या हुआ जब ये देश आज़ाद हुआ तो जिस नेता के हाथ में ये कमान गई या जिन नेताओं के समूओं के हाथ में देश की आज़ादी की कमान गई वो वही थे जो अंग्रेजों के साथ मिलकर किसी तरह देश में सत्ता और गड़ जोड करना चाहते थे तो मानसिक्ता अंग्रेजियत वाली थी तो आजादी मिलते ही उन्होंने देश में वो कुछ भी नहीं किया जो होना चाहिए था आजादी के तुरंद बाद हमारी भाषा विदेशी हो गई क्योंकि हम गुलाम थे आजादी आई तो भाषा स्वदेशी होनी चाहिए वो नहीं हो पाई हमारी भूशा विदेशी हो गई थी जो आजादी के पहले थी हमारी भूशा स्वदेशी होनी चाहिए थी वो नहीं हो पाई हमारा भोजन विदेशी हो गया था अंग्रेजों के समय में अंग्रेजों के बाद हमारा भोजन स्वदेशी होना चाहिए था वो नहीं हो पाया हमारा भजन विदेशी हो गया था अंग्रेजों के जमाने में वो भजन स्वदेशी होना चाहिए था वो भी नहीं हो पाया ना भाशा बदली, ना भूशा बदली ना भोजन बदला, ना भजन बदला और तो और भेशज हमारी और शदी, जो पूरी स्वदेशी होनी चाहिए थी आयुरवेद आधारे, वो पूरी पूरी अंग्रेजियत ताधारी तहलो पैती में चला गया माने आजादी के बाद बदला कुछ नहीं ना भाशा, ना भोजन, ना भूशा, ना भेशज, ना भजन, कुछ नहीं बदला बदला क्या? एक ही चीज़ बदली माउंट बेटेन की जगे पंडि जवरलाल नहरू माउंट बेटेन की जगे उनके मंत्री मंडल के एक्स वाई जड और कुछ नहीं बदला इस देश में सब का सब वैसे का वैसा ही रहा हमारे देश में सम्मिधान सभा बनाई गई सम्मिधान सभा में बारवर बहस हुई भाशा के सवाल पर लेकिन उस मामले को पीछे अटका लटकाया गया बार मर दहस हुई कि अंग्रेजों का कोई परतीक हमें नहीं रखना है इस देश में उसको ऐसे ही लटका के छोड़ दिया गया सारी की सारी सम्मिधान सभा की बहस बेकार हो गई जब 1935 के Government of India Act को भारत का सम्मिधान बना दिया हमारे देश के लोगों बहुत दुख और अफसोस होता है Government of India Act अंग्रेजों ने बनाया था भारत को 1000 साल गुलाम बनाकर भारत पर साशन करने के लिए वो हमारे देश का सम्मिधान बन गया Government of India Act का कौमा फुल स्टॉप और भारत के सम्मिधान का कौमा फुल स्टॉप आप मिला लीजे कोई अंतर नहीं है उसमें और जब ये बात उठी तो ये कहा गया भाई जल्दी है जल्दी है इतनी जल्दी में भारत का नया सम्मिधान नहीं बन सकता तो थोड़ा Government of India एक्ट ले लिया फिर अमरीका के सम्विधान से कनेडा के सम्विधान से ब्रिटेन के सम्विधान से यहां से वहां से वो कटिंग पेस्टिंग होती है न जैसे PhDs किये जाते हैं न हमारे देश में दस किताबें एकठी कर ली फिर उसमें से एक ग्यारे छप गई वैसे ही दुनिया भर की दस किताबें एकठी हो गई एक ग्यारे हमारी बन गई भारत का सम्विधान जिसका सबसे बड़ा जूट है वो वाक्य जिसमें कहा गया है हम भारत के लोग इस सम्विधान को आत्मार्पित करते आके देख ले इस देश में कब किया था हमने आत्मार्पित उसम्विधान कानून अंग्रेजों ने बनाए 34,735 इंदुस्तान को गुलाम बनाने के लिए सारे के सारे कानून बिना कॉमा फुलिस टॉप के आज भी चल रहे हैं इंडियन पुलिस एक्ट अंग्रेजों का बनाया हुआ इंडियन सिविल सर्विसे एक्ट अंग्रेजों का बनाया हुआ इंडियन पीनल कोड अंग्रेजों का बनाया हुआ क्रिमिल प्रोसीजर कोड अंग्रेजों का बनाया हुआ Civil Procedure Code अंग्रेजों का बना हुआ और तो और Indian Evidence Act अंग्रेजों का बना हुआ Indian Citizenship Act हम भारत के नागरिक हैं नहीं यह भी अंग्रेज तै करके गए हैं उस कानून के आधार पर हम भारत की नागरिक ता पाते हैं या नागरिक हो पाते हैं कानून वैसे ही हैं सिवाए एक नाम बदलने के कि जहां पहले माउंट बिटन का नाम होता था करजन का नाम होता था लिलिदको का नाम होता था वारेन एस्रिंस का नाम था कलाइब का नाम था वहाँ पर अभ हमारे हिंदुस्तान के कुछ देशी नाम आ गए है व्यवस्था सब की सब वही है और तो और मैं आपको एक शर्म की बात बता रहा हूँ आजादी मिलने के 50 साल बात तक हिंदुस्तान की संसद में बजट शाम को पेस होता था शाम को 5 बज़े आजादी मिलने के 50 साल बात था क्यों? जब हमारी संसद में शाम के पाँच बजते हैं तो लंडन की संसद में सबेरे के साड़े ग्यारे बजते हैं बिटिश संसद में सबेरे साड़े ग्यारे बजए किसी को सुनना हो बजट तो अंग्रेज सुन सके इसके लिए आजादी मिलने के पचास साल बात तक सन 1997 तक बजट शाम को पाँच बज़े आता रहा इतनी गुलामी में ये देश रहा है इतनी गुलामी अंग्रेजों ने बंदे मातरम को बेन कर दिया था हमारे देश में आज़ादी मिलने के 50 साल बाद तक हमारे देश की संसतने पंदे मातरम नहीं गाया जा सका ये शरम की बाते हैं हम सब के लिए तो इसलिए हमारा मानना है कम सकम मेरा तो मानना है आज़ादी आई नहीं है स्वतंतरम सकम मेरा तो मानना है आज़ादी आई नहीं है स्वतंतरता मिली नहीं है सब्ता का हस्तान तरण हो गया गोरे अंग्रेज चले गए काले अंग्रेज आ गए जेश वैसे ही चल रहा है विवस्ता वैसे ही चल रही है इसलिए ना किसानों की हालत सुधरती है ना मजदूरों की हालत सुधरती है ना गरीबों की हालत सुधरती है क्योंकि ये विवस्था जो आज चल रही है ये तो अंग्रेजों ने बनाई थे लूट के लिए खसोट के लिए बरबादी के लिए आज़ादी मिलने के बाद अगर विवस्था वही चलेगी और आप ये कहो लूट ना हो तब तो ये होने वाला नहीं है लूट तो इस विवस्था का मुक्यादार है पहले अंग्रेज लूटते थे अब हमारे ही काले अंग्रेज लूटते हैं इस देश को पहले अंग्रेज लूटते थे इस देश को और लाखों करोड़ों रुपिया लंदन लेके जाते थे एक अंग्रेज का जानकरी दे के मैं खतम कर रहा हूँ रॉबर्ट कलाइब नाम का एक अंग्रेज था हिंदुस्तान आया बंगाल का राजा बन गया गवर्नर हो गया लूटना शुरू किया उसने कलकत्ता नाम के शहर को 7-8 साल लूटा लूटने के बाद सारा माल लेके लंडन गया ब्रिटिश पार्लिमेंट में उसकी शिकायत हो गई कई लोगों ने उसकी शिकायत की कि इसने बहुत अत्याचार किये हैं भारत में और लूट मचाई है तो उसके खिलाफ मुकदमा चला वो अंग्रेजों का पहला और आखरी अधिकारी था जिसके खिलाफ मुकदमा ब्रिटिश पार्लिमेंट में चला तो MPs कुछ खड़े हो गए और उससे पूछने लगे वई तुमने क्या लूटा है कितना लूटा है तो कहता है कि मैंने जितना भी लूटा है उसका आकलन तो नहीं किया है लेकिन भारत से लाने के लिए पानी के मुझे 900 जहाज लगे 900 शिप्स भरके मैं सोना, चांदी, हीरा, जवारात कलकता से लूट कर लाया तो फिर एक अंग्रेज पूछता इसका वैल्यू बताओ तो कहता है रफली 1000 मिलियन स्टर्लिंग पॉंड्स एक अंग्रेज इतना लूट के ले गया लंदन में उसने जमा कर लिया तो ये तो अंग्रेज था जो विदेश से आया और हिंदुस्तान को लूट कर ले गया अब काले अंग्रेजों ने इस देश का 72,80,000 करोर रुपए पिछले साथ साल में लूटा है और सुड़सर लेंग की बेंकों में जमा कर रखा है आप बताईए इन में और अंग्रेजों में क्या फरक है तो इसलिए इन काले अंग्रेजों के खिलाफ ऐसी ही लड़ाई लड़नी पड़ेगी जो गोरे अंग्रेजों के खिलाफ लड़नी पड़ी थी इन काले अंग्रेजों को हिंदुस्तान से ऐसे ही भगाना पड़ेगा जैसे कभी अंग्रेजों को भगाना पड़ा था और इस व्यवस्थाओं को खतम कर देना पड़ेगा जो अंग्रेज हमारे याँ छोड़कर चले गए है हमारी पूरी की पूरी करशी व्यवस्ता और करशी नीती अंग्रेजों की है वानिज व्यवस्ता वानिज नीती अंग्रेजों की है टेक्सेशन का सारा सिस्टम अंग्रेजों का है education पूरा अंग्रेजों का है syllabus पूरा अंग्रेजों का है और तो और subject नहीं बदल पाए हम आज़ादी के साथ साल में anthropology अंग्रेज पढ़ाया करते थे गुलाम लोगों के अद्धियन के लिए वो आज भी पढ़ाया जा रहा है इस देश में तो बहुत शर्म है हम सब को अपने आप पर और अफसोस है इसलिए हमें स्वदेशी की बात स्वावलमन की बात फिर कहनी पढ़ रही है आज़ादी के 62 साल में और एक अधूरी लड़ाई जो छूट गई 1947 पंद्र अगस्त में वो अधूरी लड़ाई को हमें पूरा करना है स्वतंत्रता हमें लानी है स्वराजी की स्थापना हमें करनी है स्वदेशी को लाना है स्वराजी और स्वदेशी को लाकर ऐसा एक तंत्र बनाना है जो सुजलाम सुफलाम भारत का प्रतीग बने ये बोलकर आप सभी का आभार बहुत देनेवाद